आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, क्वेशन में गीवन है गयास है जो परफॉर्म कर रही है 0.320 किलो जूल वर्क किस पे सराउंडिंग पे वर्क ओन सराउंडिंग और एब्जॉब कर रहे है 120 जूल ओफीट सराउंडिंग से हमें बताना चेंज क्या हुआ हुआ इंटर्नल एनरजी में तो देखो अगर हमारे हीट रिलीज हो रही है तो वो क्या होती है नेगेटिव साइन के साथ और क्या कहते हैं कि अगर वर्क इस डन बाई दी सिस्टम बाई दी सिस्टम अन दी सिराउंडिंग उसके इसमें हम क्या लेते हैं अपना नेगेटिव और अगर वर्क इस डन ओन दी सिस्टम बाई दी सराउंडिंग तो हम क्या करते हैं उसके इसमें ले लेते हैं अपना पॉजटिव वर्क इस डन ओन दी सिस्टम बाई दी सराउंडिंग ठीक है ना तो ये convention देख लिए अपने sign के तो इस case में क्या हो रहा है work done on the surrounding तो मेरा यहां पे तो work done negative हो गया work done तो negative हो गया और जो heat है वो क्या हो यह absorb तो Q की value हो गई positive अब हम इसको put कर देता है delta yukis के क्यों लोगा Q कितना है मेरा heat कितना एब्स ओर यह plus 120 प्लस 120 और अगर मैं हां पे बात करूँ माइनस work done आएगा यह वेरा 120 जूल है minus work done कितना है 320 किलो जूल और अगर आपको पता है 1 किलो जूल में मेरे कितने जूल हो था 200 जूल तो हमारा जो change in internal energy है वो कितना आगया वो आया minus 200 जूल अगर अप्शन्स तेके तो वो गीवन है पार्ट D में तो इस कुशन का मेरा काराक्ट रांसर क्या होगा पार्ट D थांक्यू क्लासेक्स से डूल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलूट करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 सुपर